हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर हार्दिक दिल से स्वागत है। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं, जो कि है दोस्तों हमारा U F M unified mean, जो कि दोस्तों आप सभी को पता ही होगा कि यार आपका नकल प्रकरण का जो है रूल है Rgpv का। तो दोस्तों रिसेंटली Rgpv ने जो एग्जामिनेशन कंडक्ट किए हैं B E B tech B pharmacy के जून जुलाई 2024 के लिए, तो दोस्तों काफ़ी स्टूडेंट का ufm केस बन गया है। तो यार काफ़ी सारे स्टूडेंट रेगुलरली कमेंट कर रहे हैं, इंस्टा पर मैसेज कर रहे हैं कि मेरा ufm केस बन गया है, अब क्या होगा, मुझे सेमेस्टर बैकलॉग लगेगी, मेरा टीचर तो यही बोल रहा है कि एक ही सब्जेक्ट में बस बैक लगेगा। तो दोस्तों जैसा कि Rgpv का रूल है ufm का, यार आपको सामने पीडीएफ दिख रहा होगा सामने, इसके अकॉर्डिंग आपको सिर्फ एक ही सब्जेक्ट में बैकलॉग आएगी जिस सब्जेक्ट में आपका ufm केस लगा है। जिस सब्जेक्ट में आपका ufm केस लगा है और आपको दूसरी कॉपी दे दी गई है, फर्स्ट कॉपी आपकी ले ली गई थी, लेकिन फिर भी दोस्तों इसका जो नियम है उसको फॉलो ना करके Rgpv जिन भी स्टूडेंट का ufm केस बनता है उन सभी स्टूडेंट के लिए सेमेस्टर बैकलॉग लगा देता है। मतलब कि आपका फोर्थ सेमेस्टर हो चाहे सेकंड सेमेस्टर हो, आपके दोनों ही सेमेस्टर टाइप में पाँच पाँच सब्जेक्ट इंक्लूड हैं। तो दोस्तों किसी भी एक सब्जेक्ट में अगर आपका ufm केस बना है तो सभी सब्जेक्ट में आपको Rgpv बैकलॉग दे देता है। अब दोस्तों आप लोग बोलोगे कि मैं गलत इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है, मैं आपको करेक्ट इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। आपको अपने टीचर पर बिलीव है, लेकिन दोस्तों जब आपका रिजल्ट आएगा तब आप लोग देख लीजिएगा मेरी बात सही निकल रही है कि आपके टीचर की। आपका टीचर ऑलवेज यही बोलेगा कि आपको एक ही सब्जेक्ट में बैकलॉग आएगी, जिससे कि दोस्तों आप लोग सिंपली और इजीली वे में शांत स्वभाव में अगला एग्जामिनेशन देने आओ, जिससे कि एग्जामिनेशन आराम से कंडक्ट हो पाए। लेकिन दोस्तों जब आपका रिजल्ट आएगा तो आप लोग देख लीजिएगा। बाकी दोस्तों ufm के रिगार्डिंग जो मेन इन्फॉर्मेशन थी सेमेस्टर बैकलॉग की, मैंने आपको वो समझा दी है। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप लोग मुझे इंस्टा पर मैसेज कर सकते हैं। इंस्टाग्राम यूजर आईडी है Parth Patel 2.0। तो दोस्तों thank you very much for watching, take care, love you all.